चलिए नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है Anglo Afghan war. Video start करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को। तो एंग्लो अफगान वॉर समझने के लिए एक द ग्रेट गेम को समझना ज़रूरी है। तो ये रशिया और ब्रिटेन के बीच में सेंट्रल एशिया को लेकर के राइवलरी चल रही थी। तो मेन ये था कि ब्रिटेन की कहीं से भी नहीं चाहता था कि क्या इंडिया के ऊपर यूएसएसआर का को, कोई भी टाइप का इन्फ्लुएंस हो, क्योंकि आधे ज़्यादा नाइनटीन सेंचुरी तक आधे से ज़्यादा इंडिया कैप्चर कर लिया था ब्रिटिश ने, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने। तो ये पर्शिया के साथ भी British East India Company, British crown जो है वो new river route find out कर रहा था यूफ्रेट नदी के थ्रू। बट क्योंकि यूएसएसआर ने पर्शिया के साथ को इन्फ्लुएंस करके उनके साथ ट्रीटी साइन कर ली थी, तो ये एक मेजर सेटबैक था British East India Company Britain के लिए। अब ब्रिटेन ये नहीं चाहता था कि लैंड रूट के थ्रू भी, अफगानिस्तान के थ्रू भी आ, आ, ये रशिया जो है वो इंडिया में दाखिल हो पाए, अं, अंदर आ पाए। तो इंडिया उस टाइम इंडिया के गवर्नर जनरल जो थे वो लॉर्ड ऑकलैंड थे 1836 में। तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने अफगानिस्तान के ऊपर कंट्रोल रखने के लिए आ, अपने वहाँ पे हम्म, उनके साथ फ्रेंडली रिलेशन बनाने के लिए अपने वहाँ पे भेजे लोग ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने। तो अफगानिस्तान के उस वक्त रूलर कौन थे? अफगानिस्तान के रूलर थे दोस्त मोहम्मद। तो लॉर्ड ऑकलैंड ने दोस्त मोहम्मद से एक फ्रेंडली अलायंस बनाने के लिए कहा, तो दोस्त मोहम्मद भी इसके लिए तैयार हो गए थे। जो अफगान के आमिर थे दोस्त मोहम्मद, वहाँ के रूलर को आमिर कहा जाता था, तो वो भी तैयार हो गए थे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ फ्रेंडली अलायंस बनाने के लिए। बट दोस्त मोहम्मद ने एक कंडीशन रखी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के पास, ठीक है, थर्टी एटीन थर्टी सिक्स की ये बात हो रही है कि पेशावर जो रंजीत सिंह ने ग-, दो, अ, मतलब अफगानिस्तान से कैप्चर कर लिया, वो वापस उसे दे दे। But British East India Company ने ऑलरेडी साइन किया हुआ था ट्रीटी ऑफ अमृतसर 1809 में रंजीत सिंह के साथ, तो इसलिए ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी इस बात के लिए नहीं एग्री हो पाई और ये जो फ्रेंडली अलायंस बनना था वो कैंसिल हो गया, फेल हो गया। अब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी इस पॉइंट पे नहीं कर पाई, तो दोस्त मोहम्मद ने क्या किया, दोस्त मोहम्मद रशिया और पर्शिया के पास हेल्प मांगने के लिए पहुंच गए और इसके लिए दोस्त मोहम्मद ने रशिया के ऊपर रशिया एम्बेसडर का जो बहुत ग्रैंड वेलकम भी किया। अब ये बात जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के गवर्नर जनरल को पता लगी, गवर्नर जनरल थे ना लॉर्ड ऑकलैंड, हाँ, उनको जब पता लगी तो उन्होंने अफगानिस्तान के ऊपर अटैक कर दिया। यही अफगान वॉर का था। नेक्स्ट वीडियो मेरी रहेगी फर्स्ट एंग्लो अफगान वॉर के लिए, तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा मेरे चैनल को। Thank you so much.